एंड आपकी मम्मी को कुछ पैसे देते होंगे कि यार ये 10,000 15,000 20,000 रुपए हैं, इसमें अपना घर चलाना है। एंड फिर आपकी मम्मी पूरी प्लानिंग करती है कि किस तरीके से पूरे महीने का खर्चा इस पैसे से निकालना है। ये इसका निमोनिक है, बच्चों अपने दिमाग में बैठा लीजिए, ये इससे बेस्ट निमोनिक इसका जो है प्लानिंग प्रोसीजर का नहीं हो सकता है। हम अपने आप को सजा तो दे नहीं सकते, तो हम अपने आप से झूठ बोलते रहते हैं, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा। वो कल करते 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 9 महीने बीत जाते हैं और वो कल कभी नहीं आता है। Hello students, welcome to Commerce Adda 24/7। मेरा नाम हर्ष है और आज हम लोग अपना नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। इस नए चैप्टर के 3 पार्ट्स आपको मिलने वाले हैं। सबसे पहला पार्ट ये वीडियो है जहां पे मैं आपको प्लानिंग का इंट्रोडक्शन बताऊंगा। दूसरा पार्ट आएगा आपका प्लानिंग प्रोसेस का और तीसरा पार्ट आएगा आपका टाइप्स ऑफ प्लान का, जहां पे मैं आपको strategy, objective, rules, method, procedures ये सारी चीजें बताने वाला हूं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करता हूं। भैया जो ये पार्ट है थोड़ा सा मैं इसके बारे में इंट्रोडक्शन पहले आपको दे देता हूं। class 12 business studies का चौथा चैप्टर है ये प्लानिंग, और ये प्लानिंग ही वो चैप्टर है जहां से हम लोग फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट की दुनिया में कदम रखते हैं। अब फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट 5 तरीके के होते हैं। पहला प्लानिंग, दूसरा ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा स्टाफिंग, फिर डायरेक्टिंग और फिर कंट्रोलिंग। चौथा डायरेक्टिंग और पांचवा कंट्रोलिंग। 5 फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट है जिनके बारे में हमको आगे आने वाली क्लासेस में पढ़ना है, जिसमें सबसे पहला और प्राइमरी फंक्शन है प्लानिंग का। तो आज हम लोग प्लानिंग के बारे में ही डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो भाई चलो बिना देर किए क्लास को करते हैं शुरू। class 12 के बच्चों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, नोट्स बनाते चलना है, कॉपी पेन निकाल के रखना एंड नोट्स अपने बनाते चलना। सबसे पहले यार ये प्लानिंग किस चिड़िया का नाम है सर, पहले ये बताइए। तो बेटा प्लानिंग इतना समझिए कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी काम करने से पहले आप एक बात बताओ, सबसे पहले आप अपने आप को अज्यूम करोगे कि आप एक बिजनेसमैन हो, आप एक कंपनी के मालिक हो। तो आप एक कंपनी के मालिक हो, सबसे पहले आपकी कंपनी में क्या काम होगा? सबसे पहले आपकी कंपनी बन जाएगी तो आप कोई ऑब्जेक्टिव सेट करोगे, ऑब्जेक्टिव सेट करोगे कि मुझे इतना सेल करना है, इतना सामान प्रोड्यूस करना है, इसको किस तरीके से मार्केट करना है। आपके अलग अलग तरीके के ऑब्जेक्टिव्स होंगे, उन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने की आप पुरजोर कोशिश करेंगे, क्योंकि आपने बिजनेस स्टार्ट इसीलिए किया है ताकि आप प्रॉफिट कमा सकें। अब जो वो पुरजोर कोशिशें हैं उनमें सबसे पहली कोशिश होगी प्लानिंग, जहां पे आप प्लान बनाओगे कि ऑब्जेक्टिव्स को कैसे अचीव किया जाए। एंड प्लानिंग की अगर बात की जाए तो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन में ही नहीं, हमारी रियल लाइफ में भी प्लानिंग की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखें तो भाई प्लानिंग हम कदम कदम पे करते हैं। सुबह उठ के प्लानिंग, भाई आज खाना क्या बनना है, सुबह उठते सबसे पहले जो हम प्लानिंग ये करते हैं कि आज ब्रेकफास्ट क्या बनना है हमारे घर में, फिर दोपहर का लंच क्या बन रहा है, फिर आज हम क्या क्या काम करने वाले हैं। जैसे मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूं तो पहले मैंने प्लानिंग की होगी कि आज मैं बच्चों को अपने प्लानिंग पढ़ाने वाला हूं, 5 फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में सबसे पहला चैप्टर पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारी रियल लाइफ में प्लानिंग हम अनकॉन्शियस माइंड से भी करते हैं। प्लानिंग हमेशा जानबूझ के नहीं की जाती है, कभी कभी हम अपने रियल लाइफ में जो डेली की चीजें हैं उनकी प्लानिंग रियल लाइफ में अनकॉन्शियस माइंड में करते रहते हैं। एंड कभी कभी अगर मैं ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं तो भैया ऑर्गेनाइजेशन में जो प्लान है वो अनकॉन्शियस माइंड से नहीं चलेंगे, वो चलेंगे कॉन्शियस माइंड से। जब आप उनको हैंड रिटन फॉर्म में लेके आओगे, आपके प्लान्स पूरी ऑर्गेनाइजेशन में इंप्लीमेंट कराए जाते हैं एंड एम्प्लॉइज आपके प्लान्स के हिसाब से ही काम करते हैं। प्लान कौन बनाता है? प्लान बनाता है टॉप लेवल मैनेजमेंट पे जो इंसान बैठा हुआ है वो बनाता है पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए plan. And middle level management का काम होता है उस प्लान को इंप्लीमेंट करना, लोअर लेवल मैनेजमेंट का काम होता है उस प्लानिंग पे काम करना एंड रिजल्ट्स निकाल के देना। ठीक है भाई, तो प्लानिंग अगर देखा जाए तो प्लानिंग कहीं ना कहीं कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, मतलब हमेशा चलती रहेगी, प्लानिंग कभी भी खत्म नहीं होती है। ब्रेकफास्ट आप रोज करेंगे, लंच आप रोज करेंगे, डिनर आप रोज करेंगे। इसके अलावा प्लानिंग परवेसिव है, बोले तो मतलब प्लानिंग यूनिवर्सल है, चाहे हमारे घरों की बात की जाए, हमारे स्कूल की बात की जाए, हमारी इस कंपनी की बात की जाए, या अदर किसी भी अदर ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए, गवर्नमेंट की बात की जाए, पॉलिटिकल पार्टीज की बात की जाए, किसी भी तरीके की ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी तरीके के प्लेस इंस्टीट्यूशन पे प्लानिंग करनी ही पड़ेगी आपको डेली यूज में लाने के लिए। तो भैया आपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए सबसे पहली बात यह निकल के आती है कि प्लानिंग सबसे पहला मैनेजमेंट का फंक्शन है। और प्लानिंग में सबसे पहले क्या करते हैं? प्लानिंग में हम सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं। क्या करते हैं? ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं। Planning is the function of management that involves setting objective. और फिर ऑब्जेक्टिव सेट करने के बाद हम ये देखते हैं कि किस तरीके से हम उन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाएंगे। जैसे किसी बच्चे का ऑब्जेक्टिव है 90 plus, 85 plus, 80 plus number boards के पेपर में लेके आना, तो ये तो हो गया उसका ऑब्जेक्टिव। अब ऑब्जेक्टिव को वो अचीव कैसे करेगा, उसके लिए जो वो एक एक्शन प्लान लेके आएगा उसे ही हम कहते हैं प्लानिंग। प्लानिंग एक पूरी प्रोसेस है, प्लान उसका छोटा सा पार्ट है। तो डिटरमाइन करना होता है कोर्स ऑफ एक्शन कि ऐसा क्या क्या काम करें, पहले क्या करें, दूसरे नंबर पे क्या करें, तीसरे नंबर पे क्या करें, चौथे नंबर पे क्या करें, पांचवें नंबर पे क्या करें, छठे नंबर पे क्या करें, ताकि हमारे ऑब्जेक्टिव्स अचीव जो है हो पाए। मतलब कि कोर्स ऑफ एक्शन हमें डिटरमाइन करना पड़ता है ताकि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर लें जो ऑब्जेक्टिव्स हमने यहां पे सेट किए थे। इसके अलावा प्लानिंग में मैनेजर को यह देखना होता है कि एनवायरमेंटल कंडीशन क्या है। आप मुझसे बिजनेस एनवायरनमेंट ऑलरेडी पढ़ चुके हो, आपको मैंने पढ़ाया इंटरनल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, आपको मैंने पढ़ाया माइक्रो मैक्रो एनवायरनमेंट, जहां पे हमने social environment, political environment, technological environment, legal environment, इन सारे एनवायरनमेंट को डिटेल स्टडी किया एंड देखा कि किस तरीके से ये एनवायरनमेंट के जो फैक्टर्स हैं वो बिजनेस पे इफेक्ट डालते हैं, वो निगेटिव भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, वो हमारे ऊपर है। तो भैया एक मैनेजर को यह देखना पड़ेगा कि जो मेरे प्लान है वो कैसे काम करेंगे, हमारी ऑर्गेनाइजेशन में एनवायरनमेंट की कंडीशंस के अकॉर्डिंग क्या मेरे प्लान काम करेंगे या नहीं करेंगे। इसी के साथ साथ उनको फ्यूचर कंडीशंस भी प्लान आउट करनी पड़ेंगी। समझ रहे हो?
फ्यूचर कंडीशन मतलब कि मैं ऐसा प्लान बनाया है, मैं इसको ऐसा इंप्लीमेंट कराऊंगा तो इसका ये रिजल्ट निकल के आएगा, ये मेरा प्लान है, ये इसका रिजल्ट होगा। क्योंकि बेटा फ्यूचर तो किसी ने नहीं देखा, भविष्य तो किसी ने नहीं देखा, लेकिन फिर भी हम फ्यूचर को फोरकास्ट कर सकते हैं, फिर भी फ्यूचर में अंदाजा लगाया जा सकता है कि पढ़ूंगा तो 90+ आएगा, नहीं पढ़ूंगा तो फेल हो जाऊंगा। तो आप क्या कर सकते हैं, एक फ्यूचर का अंदाजा तो लगा ही सकते हैं। ये होता है बच्चों प्लानिंग। चलिए बात करते हैं सबसे पहले प्लानिंग के फीचर्स की। यार प्लानिंग जो है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है मैनेजमेंट का। और प्लानिंग का मेन काम क्या होता है, बिल्कुल आपने सही समझा भाई, प्लानिंग का मेन काम है ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना। जो ऑब्जेक्टिव हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने सेट किए हैं उनको अचीव करना सबसे पहला काम होता है प्लानिंग का, कि प्लान ऐसे बनाओ कि ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाए। दूसरा, प्राइमरी फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। ये जो प्लानिंग है ये मैनेजमेंट का बिल्कुल प्राइमरी नया नवेला सा फंक्शन है, बिल्कुल पहला प्राइमरी, बिल्कुल पहला फंक्शन है, इसके बाद सारे फंक्शन शुरू होते हैं। Planning is pervasive. बेटा परवेसिव का क्या मतलब होता है? परवेसिव का मतलब होता है यूनिवर्सल। प्लानिंग हमारी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनीज के लिए तक ही सीमित नहीं है। प्लानिंग, आप ये देखो, आपके घरों में प्लानिंग होती है, जी हाँ बिल्कुल होती है। आपके पापा पैसा कमा के लाते होंगे, जॉब करते होंगे, हो सकता है मम्मी हाउसवाइफ हो, ठीक है, एंड आपकी मम्मी को कुछ पैसे देते होंगे कि यार ये 10,000, 15,000, 20,000 रुपए हैं, इसमें अपना घर चलाना है। एंड फिर आपकी मम्मी पूरी प्लानिंग करती है कि किस तरीके से पूरे महीने का खर्चा इस पैसे से निकालना है। तो हम कह सकते हैं कि प्लानिंग जो है वो एक यूनिवर्सल प्रोसेस है, हर जगह, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी घर, किसी भी कंपनी की बात की जाए तो प्लानिंग हमको देखने के लिए मिलती है। इसी के साथ साथ परवेसिव का एक और मतलब है कि चाहे टॉप लेवल मैनेजमेंट हो, चाहे मिडिल लेवल मैनेजमेंट हो और चाहे लोअर लेवल मैनेजमेंट हो, हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे प्लानिंग काम करती है। चौथा point, planning is continuous. Planning हमेशा चलती रहती है। आपका ऑर्गेनाइजेशन बंद तो होने नहीं वाला है, ऑर्गेनाइजेशन में ऑब्जेक्टिव एक अचीव होगा, आप दूसरे ऑब्जेक्टिव पे मूव ऑन करोगे, दूसरा अचीव होगा, आप तीसरे ऑब्जेक्टिव पे मूव ऑन होगे, तीसरा अचीव होगा, आप चौथे ऑब्जेक्टिव पे मूव ऑन होगे, एंड आपको हर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए प्लानिंग करनी पड़ेगी। तो इसीलिए लिखा हुआ है प्लानिंग is continuous. उसके बाद प्लानिंग बात करता है आगे आने वाले कल की, पीछे बीते हुए कल की नहीं। प्लान किसका बनाते हैं? जो आगे आने वाला कल होता है, मतलब अपने फ्यूचर के लिए प्लान बनाते हैं। पास्ट के लिए कोई प्लान नहीं बनाता। लोग कहते हैं पास्ट को तो भूल जाओ, हालांकि ऑर्गेनाइजेशन में पास्ट डाटा भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, समझ रहे हो, पास्ट को भूलना नहीं है, पास्ट की गलतियों से ही हम आगे की प्लानिंग करते हैं, तो वो भी एक अलग बात है। लेकिन प्लानिंग भैया आगे आने वाले कल की बात करता है, इसका मतलब कि प्लानिंग क्या है, एक फ्यूचरिस्टिक जो है मैनेजमेंट का फंक्शन है।
Planning involves decision making. Planning में डिसीजन इन्वॉल्व होते हैं, डिसीजन इन्वॉल्व होते हैं। कैसे? प्लानिंग में आपको फैसला लेना है कि किस तरीके से, किस मेथड से मैं कौन सा काम करने वाला हूं, तो ये डिसीजन प्लानिंग में आपको लेना पड़ता है। सातवां पॉइंट है planning is a mental exercise. बेटा प्लानिंग में ना बहुत सारे एक्सपर्ट्स लगते हैं, उनकी गाइडेंस लगती है, बहुत सारे लोग लगते हैं जो प्लानिंग करते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, टॉप लेवल मैनेजमेंट में सीईओ हो गए, सीएमओ हो गए, सीटीओ हो गए, सीएफओ हो गए, सीओओ हो गए। तो ये सारे लोग, सीईओ मतलब चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, सीटीओ बोले तो चीफ टेक्निकल ऑफिसर, सीएफओ बोले तो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, ठीक है, सीईओ बोले तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, सीएमओ बोले तो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर। ये सारे लोग एक जगह बैठते होंगे एंड अपनी ऑर्गेनाइजेशन की बेहतरी के लिए कहीं ना कहीं प्लानिंग करते होंगे। बाहर से भी एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता होगा, मार्केट के लीडर्स की बैठक होती होगी, है ना। तो भैया कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि प्लानिंग जो है वो एक मेंटल एक्सरसाइज है, मतलब ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी पड़ेगी, फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है कि जाके धूप में डंबल उठाने, जिमिंग नहीं करनी है, दिमाग पे जोर लगाना है, एक मेंटल एक्सरसाइज है हमारे लिए हमारी प्लानिंग। ठीक है जी। फिर बात करते हैं बच्चों, प्लानिंग के फीचर्स आपको समझ में आ गए होंगे। एक बात और बताना चाहूंगा, मैंने आपको पहले ही बताया है कि प्लानिंग के फीचर्स, ऑर्गेनाइजिंग के फीचर्स, स्टाफिंग के फीचर्स, मैनेजमेंट के फीचर्स, ये सारे फीचर फीचर वर्ड आप देख रहे होगे। तो यार फीचर का क्या मतलब होता है? फीचर का मतलब होता है कि इस प्लानिंग के अंदर खूबियां क्या हैं, ठीक है, खूबियां। जबकि हमारे जो एडवांटेजेस है ना बच्चों, एडवांटेजेस या बेनिफिट्स बताते हैं उससे होने वाले फायदे क्या हैं, लिमिटेशन बताते हैं कि अगर इसका पालन नहीं किया गया तो नुकसान क्या है, ठीक है। फीचर्स का मतलब होता है खूबियां। चलिए जी, बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि है प्लानिंग के इंपॉर्टेंसेस। अब देखो प्लानिंग के अपने कुछ इंपॉर्टेंस हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्या है बेटा, अगर आप प्लान बना के चलोगे ना, एक स्ट्रेटेजी बना के चलोगे ना, तो एक डायरेक्शन आपको मिलती रहेगी कि किस डायरेक्शन में हमको चलना है ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। उदाहरण वही वाला ले लेते हैं, 90+ वाला। बेटा अब आपको पता होना चाहिए कि भाई हमारा जो है जुलाई का महीना चल रहा है और हमें क्या करना है, हमें कुछ इस तरीके से तैयारी करनी है कि हम भाई बोर्ड्स के पेपर के लिए पूरी तरीके से प्रिपेयर हो पाए। इसके लिए आपको स्ट्रेटेजी चाहिए, इसके लिए आपको प्रॉपर सारे सब्जेक्ट्स को प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा, प्रॉपर गाइडेंस की जरूरत है। आपको पता है कि हाँ यार कुछ टीचर्स भी हमें चाहिए होंगे अच्छा पढ़ाई करवाने के लिए, जो हमें अच्छी पढ़ाई करा पाए, अच्छी गाइडेंस दे पाए। आपको यह भी पता होना चाहिए कि आप सेल्फ स्टडी कैसे करोगे, मतलब एक जो पूरा टाइम टेबल होता है, पूरा स्ट्रेटेजी होती है ना जो पढ़ाई करने के लिए, वो आपको पता होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं प्लानिंग अगर आप करके रखोगे, ऑलरेडी प्लानिंग करके रखोगे, तो एक डायरेक्शन मिल जाएगी। जैसे कि एक और एग्जांपल ले लेता हूं। कभी हमने भाई रात में मम्मी से कहा कि मम्मी कल संडे है, कल सुबह छोले भटूरे खाने का मन है। तो जब आप पहले ही बता देंगे ना मम्मी को कि छोले भटूरे खाने का मन है, तो ऑब्जेक्टिव सेट हो गया। अब मम्मी क्या करेंगी, चने या छोले भिगो के रख देंगी एक रात पहले, तभी वो अगले दिन अंकुरित होंगे या फिर भाई वो बन पाएंगे, ठीक है, छोले, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है कि भाई प्लानिंग अगर आप करके रखोगे तो आपको एक डायरेक्शन मिल जाती है। दूसरी बात, planning reduces the risk of uncertainty. बेटा अनसर्टेन, देखो हमारा जो फ्यूचर है ना वो अनसर्टेन है। बिजनेस एनवायरनमेंट जब पढ़ा रहा था तो मैंने आपको सर्टेनिटी और अनसर्टेनिटी दोनों चीजें बताई। अनसर्टेन मतलब वो चीजें होती हैं कि जिनके बारे में हमें नॉलेज ना हो कि कल क्या होने वाला है। जैसे मैं कहूं कि कल इंडियन टीम का मैच है, अब अनसर्टेनिटी की बात है कि वो जीते या हारे, क्योंकि उसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, मैं कोई भगवान तो नहीं कि मुझे पहले से पता हो, क्योंकि फ्यूचर अनसर्टेन है, क्योंकि बिजनेस अनसर्टेन है, क्योंकि कंज्यूमर के टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस अनसर्टेन है, इसीलिए प्लानिंग अगर आप करके रखोगे पहले से तो आपका जो अनसर्टेनिटी का रिस्क है ना वो कम हो जाएगा। अब मैंने बोला कम हो जाएगा एंड उसको मार्क किया, सर इसका क्या मतलब है? देखो यार, अनसर्टेनिटी, अगर कोई ऐसी अनहोनी घटती है जो नहीं घटनी चाहिए, उससे आपको नुकसान तो होगा। आप प्लानिंग करके क्या कर सकते हो, उस नुकसान को कम कर सकते हो। तमिलनाडु में तूफान आया, हर साल आता है, तूफान आया, घर बर्बाद होंगे, लोग बेघर होंगे, सामान उड़ेगा इधर उधर, लेकिन फिर भी सरकार क्या करती है, गांव के जो आसपास के कोस्टल एरियाज है वहां पे ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी करती है, वहां से लोगों को निकाल के किसी सेफ और सही जगह शिफ्ट करती है, मछुआरों को बोलती है, फिश जो मछली वगैरह पकड़ते हैं उनको बोलती है सरकार की भैया अपना आप 2-3 दिन समुद्र में मत जाइए मछली पकड़ने के लिए, खतरे का पूरा पूरा चांस है। तो कहने का यह मतलब है कि प्लानिंग खत्म करता है रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटी। ठीक है, प्लानिंग क्या खत्म करता है, प्लानिंग मतलब जो खतरा है उसको कम करता है। ठीक है, नुकसान होगा तूफान के आने से, सरकार का काम है प्रॉपर प्लानिंग करके नुकसान को कम करना। Planning reduces overlapping and wasteful activities. भाई प्लानिंग से ऐसी कोई भी एक्टिविटीज जो आपके लिए वेस्टफुल है उनको आप एलिमिनेट कर सकते हो। ऐसी कोई भी एक्टिविटी जो वेस्टफुल है, वेस्टफुल मतलब समझ रहे हो, वेस्टफुल मतलब होता है कि आप ऐसा कोई काम कर ले जाएं जो बिना मतलब जिसका कोई फायदा ना हो आपको। ठीक है, जैसे कि मैं कहता हूं कि भाई बिजनेस स्टडीज में बच्चा बोर्ड्स के लिए तैयार कर रहा था, एग्जांपल देता हूं, बोर्ड्स के तैयार करने के लिए बच्चे को पता नहीं था कि भैया एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो नहीं आता है, वो सीयूईटी के पेपर में आता है। अब बच्चे ने क्या किया, पूरा पूरा चैप्टर जो है रट के बोर्ड्स के पेपर में चला गया। ठीक, क्योंकि उसको नहीं पता था। अगर वो प्लानिंग करके रखता, अगर वो स्ट्रेटजी बना के रखता तो वो चैप्टर बोर्ड्स के पेपर के लिए ना पढ़ता। अब उसने पढ़ लिया है, अब हाँ सीयूईटी में काम आएगा, लेकिन अभी बोर्ड्स की बात की जाए तो ये उसके लिए वेस्ट हो गया। ऐसी वेस्टफुल एक्टिविटीज से बचने के लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी। ठीक, तो ये हो गया आपका तीसरा पॉइंट। चौथे पॉइंट पे आते हैं, प्लानिंग प्रमोट इनोवेटिव आइडिया। कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी इंसान अकेले प्लानिंग नहीं कर सकता है, उसके लिए उसको पूरी टीम एक्सपर्ट्स की जरूरत होती है, एम्प्लॉइज की भी जरूरत होती है। याद करिए मैंने आपको प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में एक प्रिंसिपल पढ़ाया था, इनिशिएटिव, जहां पे मैनेजर का यह काम बताया गया हेनरी फ्यूल के द्वारा कि मैनेजर का यह काम है अपने एम्प्लॉइज को मोटिवेट करे ताकि एम्प्लॉइज आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा ले, इनिशिएट करें। ठीक है, तो भैया जब एम्प्लॉइज आएंगे, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स आएंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आएंगे, सीईओ, सीएमओ, सीएफओ लोग आएंगे, ठीक है, CMO, CFO, CEO लोग आएंगे, तो भैया इनोवेटिव आइडियाज बाहर निकल के आएंगे। प्लानिंग मतलब इनोवेटिव मतलब कुछ नए नए ideas. Planning facilitate decision making, planning से डिसीजन मेकिंग बनती है, ठीक है। प्लानिंग में ही आप ये डिसीजन लेते हो कि हमारे लिए क्या सही है, ये प्लान हमारे लिए सही है कि नहीं है, ये जो अल्टरनेटिव है काम करने का ये हमारे लिए सही है कि नहीं है, जो मेथड हमने ऑप्ट किया है काम करने के लिए ये सही है या नहीं है। Planning establishes standard for controlling. यार देखो, प्लानिंग के बाद ऑर्गेनाइजिंग आता है, जिसमें आप स्ट्रक्चर डिवाइड करते हो, ऑर्गेनाइजेशन डिवाइड करते हो, मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। स्टाफिंग में आप सही लोगों को ऑर्गेनाइजेशन में लेके आते हो, डायरेक्टिंग में आप उनको गाइड करते हो, मोटिवेट करते हो, सुपरवाइज करते हो, लीडिंग करते हो। एंड आखिरी में आता है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग में आप ये चेक करते हो कि प्लानिंग में जो प्लान बनाए गए थे, जो स्टैंडर्ड्स बनाए गए थे, वो कंप्लीट हुए, टारगेट अचीव हुए या नहीं हुए। अब दो तरीके की चीजें निकल के आती हैं, एक तो अचीव हुए और दूसरा अचीव नहीं है। अगर अचीव हुए तो बहुत अच्छी बात है, पीठ थपथपाओ और आगे भी अचीव करते रहो। लेकिन अगर नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए, तो ये सारी चीजें कंट्रोलिंग में चेक होती हैं। लेकिन कंट्रोलिंग में तब चेक होंगी ना जब प्लानिंग के स्टैंडर्ड्स बना के रखोगे, तब तो कंट्रोलिंग में चेक होगी ना। तो भाई ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो है इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग। ठीक है बच्चों, बात करते हैं लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग। देखो यार, फ्यूचर जो है अनसर्टेन है। अगर आप सारी प्लानिंग पहले से ही करके रखेंगे तो प्लानिंग रिजिडिटी क्रिएट करेगी। रिजिडिटी समझते हैं, किसी एक चीज पे अटके रहना, that is rigidity. तो अगर आप एक ही प्लान पे अटके रहेंगे, बार बार एक ही प्लान को करते रहेंगे, फॉलो करते रहेंगे, समय के हिसाब से अपने आप को बदलेंगे नहीं, तो आपकी प्लानिंग किसी काम नहीं रह जाएगी, आप रिजिड हो जाएंगे, एक ही जगह पे अटक जाएंगे। एंड आपको पता है कि पानी भी अगर एक जगह पे अटक जाए तो उसमें बीमारियां बनती हैं। ठीक है, planning does not work in a dynamic environment. बेटा डायनामिक एनवायरनमेंट में प्लानिंग काम नहीं करता है। जैसे कोरोना वायरस के पहले आपने कोई प्लान बनाया, अचानक से कोविड-19 का लॉकडाउन लग गया, सारी प्लानिंग धाराशाही हो गई। तो बहुत ज्यादा अगर डायनेमिक एनवायरनमेंट है और अगर आपकी प्लानिंग अप टू डेट नहीं है, आप अपने प्लान में चेंज नहीं करते हो, तो प्लानिंग डायनेमिक एनवायरनमेंट में काम नहीं करती है। Planning reduces creativity, planning creativity को कम करती है। अगर आपने पहले ही, मैनेजर ने पहले ही प्लान बना के रख लिए, बाहर से आने वाले आइडियाज को वो welcome नहीं करेगा और क्रिएटिविटी ऑर्गेनाइजेशन से खत्म हो जाएगी। क्योंकि एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता है, बहुत सारा टाइम लगता है, इसी वजह से प्लानिंग बड़े लेवल पे करने के लिए पैसे भी बहुत खर्च हो जाते हैं। और प्लानिंग एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। पता चला भैया प्लान बनाने में ही इतना समय लगा दिया कि जो बिजनेस की अपॉर्चुनिटी है उसको हाथ ही नहीं लगा पाए, उससे हम अनछुए रह गए। बिजनेस की अपॉर्चुनिटी को तुरंत ग्रैब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। पता चला कि भैया प्लानिंग करने में ही 6 महीने लग गए। अब कोविड-19 का लॉकडाउन लगा, लोगों को लगा कि बीमारी आ रही है, तो लोगों ने मास्क और सैनिटाइजर का प्रोडक्शन तेज कर दिया। जो कंपनी सोचती रह गई, प्लानिंग करती रह गई, वो सोचती ही रह गई। Planning does not guarantee success. देखो यार, सफलता आपके प्लान से नहीं चलती है। आपके प्लान को आप कैसे इंप्लीमेंट करते हो, प्लान को आप कैसे ऑर्गेनाइजेशन में ढालते हो, इससे चलती है। तुमने लाख प्लान बना लिए हो, लाख टाइम टेबल बना लिए हो, लाख 90% स्ट्रेटेजी बना ली हो, 90% लाने की स्ट्रेटेजी बना ली हो, लेकिन पढ़ाई नहीं करते हो तो प्लानिंग क्या करेगा? सिर्फ प्लानिंग से सक्सेस की गारंटी नहीं मिलती है। उसके अलावा आपको क्या करना पड़ेगा? उसके अलावा आपको भाई काम भी करना पड़ेगा, मेहनत भी करनी पड़ेगी। नाम है प्लानिंग का प्रोसेस, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके सीयूईटी के पेपर के लिए भी है। क्लास 12th के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सीयूईटी के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भैया प्रोसेस में अगर सबसे पहली प्रोसेस कोई है आपके पूरे business studies के सब्जेक्ट में, तो वो आती है आपकी प्लानिंग की प्रोसेस। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको अगर इससे पहले प्लानिंग का इंट्रोडक्शन देखना है कि प्लानिंग होती क्या है, प्लानिंग के इंपॉर्टेंस, फीचर और लिमिटेशन क्या क्या है, तो मैंने इसके पहले वाली वीडियो में कवर कर रखा है। आपको क्या करना है, कॉमर्स अड्डा 24/7 चैनल पे जाना है एंड आपको वहां पे वो वीडियो दिख जाएगी पार्ट 1 के नाम से, प्लानिंग के नाम से। ये है पार्ट 2 प्लानिंग का, जहां पे हम लोग प्लानिंग की प्रोसेस पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है यार, देखो कोई भी इंसान किसी भी काम के लिए जब प्लानिंग करता है, है ना, जब वो तैयारी कर रहा होता है कि मैं किस तरीके से अपने काम को कंटिन्यू रखूंगा, तो वो सबसे पहले क्या करता है, सबसे पहले अपना एक ऑब्जेक्टिव सेट करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया भी था, यहां पे बच्चा, अगर मैं एग्जांपल लेता हूं तो बेटा एक स्टूडेंट क्या करेगा, एक स्टूडेंट सबसे पहले एक ऑब्जेक्टिव सेट करेगा, मुझे 90 नंबर चाहिए, मुझे 90 प्लस परसेंटेज चाहिए बोर्ड में, मुझे 95 चाहिए, मुझे 80 चाहिए, 85 चाहिए। मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, मुझे हासिल क्या करना है, अचीव क्या करना है। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, एक ऑब्जेक्टिव प्यारा सा छोटा सा अचीवेबल सेट करना होता है। फिर डेवलपिंग प्लानिंग प्रीमाइसेस, फिर आपको कुछ प्रीमाइसेस डेवलप करने पड़ते हैं, यानी कि कुछ अजम्पशंस लेके चलने पड़ते हैं। अजम्पशन बोले तो कि सब कुछ ठीक रहेगा, मान लो कि जब मैं ऐसे ऐसे पढ़ूंगा, समझ रहे हो, तो यार देखो तुमने ऑब्जेक्टिव तो सेट कर लिए 85%, लेकिन अजम्पशन क्या लेके चलोगे, अपने आप को बताओगे ना, मान लेते हैं कि मैं दिन में 8 घंटे पढ़ूंगा, मान लेते हैं मैं दिन में 6 घंटे पढ़ूंगा, मान लेते हैं कि मैं इधर उधर अपना टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। मतलब मान लेना है आपको कुछ चीजों को, इन्हें कहते हैं अजम्पशंस बनाना। और इन्हीं अजम्पशन के बेसिस पे ही आप अपनी स्ट्रेटजी प्रिपेयर करते हो। जैसे मैं क्या कहता हूं, मैंने अजम्पशन बना लिया है, मैं मान के चल रहा हूं कि मैं 8 घंटे पढ़ूंगा। अब जब मैं अपना टाइम टेबल बनाऊंगा तो 8 घंटे स्टडी के हिसाब से बनाऊंगा। करेक्ट है बात, ठीक है। अगर मैंने सोचा कि मैं 10 घंटे पढ़ूंगा, मतलब मैं मान ले रहा हूं, अभी मैंने पढ़ा नहीं है 10 घंटे, मैं मान के चल रहा हूं कि मैं 10 घंटे पढ़ूंगा, तो मैं अपनी स्ट्रेटजी भी 10 घंटे के हिसाब से ही बनाऊंगा। ये मानना होता है आपको कि सब कुछ ठीक रहेगा। अगर एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने एक प्लान बनाया, अब प्लान के साथ साथ उसको बहुत सारी चीजें अज्यूम करनी पड़ेंगी, जैसे एनवायरनमेंट मेरा ठीक रहेगा, मुझे पैसों की कोई दिक्कत नहीं होगी, मुझे अदर तरीकों की कोई दिक्कत नहीं होगी, है ना, मुझे मेरे एम्प्लॉइज छोड़ के नहीं भागेंगे। तो सारी चीजें आपको अजम्पशन करना पड़ेगा, मान लेना पड़ेगा, क्योंकि जब आप ये मानोगे ना तभी तो आप आगे काम शुरू करोगे ना। तो कुछ प्रीमाइसेस आपको डेवलप करने पड़ते हैं। फिर एक काम को करने के बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं। जैसे मैं कहता हूं, कोई बच्चा कहता है कि भाई मुझे 95 नंबर चाहिए, तो बच्चे के कहीं ना कहीं मन में चलता रहता है यार ऑनलाइन पढ़ूं, ऑफलाइन पढ़ूं, ऑनलाइन पढ़ूं, ऑफलाइन पढ़ूं, ऑनलाइन के क्या फायदे हैं, ऑफलाइन के क्या फायदे हैं, ऑनलाइन के क्या नुकसान है, ऑफलाइन के क्या नुकसान है। वो अलग अलग अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन ढूंढता है कि मैं किस तरीके से काम कर सकता हूं, क्या अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन है मेरे पास। अच्छा, तो अब उसने ढूंढ लिया ऑनलाइन और ऑफलाइन। अब वो ये देखेगा कि ऑनलाइन के क्या फायदे क्या नुकसान, ऑफलाइन के क्या फायदे क्या नुकसान, मेरा पैसा कहां बच रहा है, मेरा पैसा ज्यादा कहां खर्च होगा। तो वो सारी चीजें आपको इवैल्यूएटिंग अल्टरनेटिव कोर्सेज में दिख जाएंगी। फिर आता है सेलेक्टिंग the alternative. फिर इवैल्यूएट करने के बाद, सब कुछ जानकारी ले लेने के बाद वो एक अल्टरनेटिव को सेलेक्ट करता है। एक अल्टरनेटिव को क्या करता है, सेलेक्ट करता है कि हाँ भाई यही वो मेथड है, यही वो तरीका है जिस तरीके से मैं आगे काम करने वाला हूं। फिर आता है इंप्लीमेंटिंग the plan. फिर उसका प्लान फाइनलाइज हो जाता है, वो अपने पूरे एंटरप्राइज में, पूरी ऑर्गेनाइजेशन में अपने प्लान को इंप्लीमेंट कर देता है। और फिर आता है फॉलो अप एक्शन। जब प्लान इंप्लीमेंट हो जाता है, एम्प्लॉइज को कुछ समय दिया जाता है कि जो हमारे टारगेट है वो अचीव करो। फिर थोड़े समय बाद, 1 महीने, 2 महीने, 6 महीने, 1 साल बाद फॉलो अप लिया जाता है कि जो मेरा प्लान था वो काम कर रहा है कि नहीं। एम्प्लॉइज को फोन लगाते हैं, बुलाते हैं एंड पूछते हैं कि भैया जो मेरा प्लान था वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो चलिए एक ही एग्जांपल को भी पकड़ के चलते हैं आपको पूरा प्लानिंग का प्रोसीजर समझाने के लिए। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सेट कर लिया बच्चे ने कि हाँ भाई मुझे 90 प्लस नंबर चाहिए, 90 प्लस परसेंटेज चाहिए। फिर उसने प्रीमाइसिस डेवलप कर लिया कि मैं 8 घंटे पढ़ाई करूंगा, ठीक है, डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं होगा मेरी लाइफ में, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। तो ये सारे उसने क्या ले लिए, अजम्पशन मान के चलिए, डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा। फिर उसने अलग अलग अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन भी ढूंढ लिए कि हाँ भाई मैं ऑनलाइन पढ़ाई करूंगा और या मैं ऑफलाइन से पढ़ाई करूंगा। तो उसने ये दो तरीके ढूंढ लिए जिसके तरीके से वो पढ़ाई कर सकता है, ठीक है। इसके बाद अब इन दोनों अल्टरनेटिव में वो इवैल्यूएशन करेगा कि यार ऑनलाइन के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, ऑनलाइन मुझे क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए, ऑफलाइन मुझे क्यों जाना चाहिए और क्यों नहीं जाना चाहिए, क्योंकि दोनों के फायदे नुकसान अपने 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 जगह है, ठीक है। फिर भी बेस्ट वो चूज करेगा। मान लो बेस्ट उसको क्या लगता है, ऑनलाइन लगता है कि हाँ यार ऑनलाइन में मेरे पैसे भी बच रहे हैं, मतलब कॉस्ट भी बच रही है, मैं घर बैठे पढ़ाई कर लूंगा, मुझे कहीं जाना नहीं पड़ेगा, तो मेरा टाइम भी बच रहा है। एंड सबसे अच्छी बात है कि भाई वर्ल्ड के मतलब इंडिया के बेस्ट टीचर्स उनको पढ़ा रहे हैं, तो बेस्ट टीचर्स की भी बात हो गई। तो ये सारी चीजें उसको ऑनलाइन में मिल रही है। तो उसने एक अल्टरनेटिव जो कि ऑनलाइन पढ़ाई का मोड था, मोड ऑफ लर्निंग, उसने क्या चुन लिया, ऑनलाइन चुन लिया, तो उसने सेलेक्ट कर लिया। फिर उसने अपने पूरे प्लान को इंप्लीमेंट कर दिया, उसने जो जो स्ट्रेटजी बनाई थी उसने उसी स्ट्रेटजी के हिसाब से काम भी कर लिया।
और फिर जब 6 महीने हो जाएंगे, जब उसका हाफ ईयरली या प्री बोर्ड हो जाएगा, फिर वो ये देखेगा कि यार ये जो मैंने प्लान बनाया था ये मेरा काम कर रहा है अच्छे तरीके से कि नहीं कर रहा है। भाई जो मेरा हाफ ईयरली पेपर हुआ है उसमें मेरे कितने नंबर आए, तो मार्क्स कितने आए हाफ ईयरली में और प्री बोर्ड में, ये देखेगा फॉलो अप एक्शन में। तो अब आप समझ गए होंगे कि पूरी कहानी क्या कहती है प्लानिंग की। प्लानिंग में हमको ये सारे काम करने होते हैं। इसके अलावा बच्चे अक्सर पूछते हैं कि सर हमें एक चीज जरूर बताना प्लानिंग के प्रोसेस में कि प्लानिंग के प्रोसेस के ये सारे स्टेप ये हमें लाइन वाइज याद करने हैं या हम अलग अलग भी पेपर में आए तो लिख सकते हैं। तो बेटा आप अलग अलग नहीं लिख सकते हो, आपको लाइन वाइज याद करना है। मतलब सबसे पहला यही आएगा, ठीक है, दूसरे नंबर पे ये आएगा, फिर तीसरे नंबर पे ये आएगा, फिर चौथे नंबर पे ये आएगा, आपको लाइन वाइज याद करना है। पांचवें नंबर पे ये, छठे नंबर पे ये और सातवें नंबर पे ये। आपको जब पेपर में लिख के आना है तो आपको लाइन वाइज ही लिख के आना है। दूसरा सवाल बच्चों का अक्सर ये रहता है कि सर इसका कोई निमोनिक बताइए, याद करने का आसान तरीका कोई तो होगा ना इसको लाइन में याद करने का। तो वो निमोनिक भाई ध्यान से सुन लो, इसका निमोनिक ये है एस डाइज if, ठीक है, S dies if. S dies if का मतलब क्या है? S for setting objective, D for developing premises, I for identifying alternative course of action, E for evaluating alternative courses, फिर S for selecting alternative, I for implementing the plan और F से फॉलो अप एक्शन। तो S dies if, इसको आपने अलग अलग रखना है। S फिर डाइज यानी कि मर गया तो क्या होगा, S dies if, ये इसका निमोनिक है, बच्चों अपने दिमाग में बिठा लीजिए। ये इससे बेस्ट निमोनिक इसका जो है प्लानिंग प्रोसीजर का नहीं हो सकता है। ये आपको याद करने में पूरी पूरी हेल्प करेगा एंड आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी खींच लीजिए, ये पेज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं साइड हो जा रहा हूं, ठीक है। I hope कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। एंड अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन जानते हैं प्लानिंग के प्रोसेस की, ठीक है भाई। चलो जी, सबसे पहले देखेंगे ऑब्जेक्टिव। भैया किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आपको ऑब्जेक्टिव सेट करने पड़ते हैं। सबसे पहले यह पता लगाना होता है कि ऐसा कौन सा ऑब्जेक्टिव है जो आप अचीव करना चाहते हैं। फिर objectives can be set for the entire organisation या फिर हर डिपार्टमेंट के लिए। देखो बेटा, ऑब्जेक्टिव जो है ना वो या तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक ही ऑब्जेक्टिव सेट कर लो, या तो अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग ऑब्जेक्टिव आपको सेट करने रहते हैं। ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की पूरी पूरी कोशिश भी यहां पे की जानी चाहिए आपके द्वारा। फिर आता है प्रीमाइसिस डेवलप करना। अब जो प्लान आप बनाते हो उनको कुछ अजम्पशंस के बेसिस पे बनाते हो, कुछ अजम्पशन लेके चलते हो तभी वो प्लान बनाते हो। और वो अजम्पशन क्या है? वो अजम्पशन है, इनको हम लोग क्या कहते हैं, प्रीमाइसिस कहते हैं। अजम्पशन क्या है? कुछ मान लेना कि मान के चलेंगे कि सब कुछ अच्छा ही होगा हमारी लाइफ में, ये assumption. All managers involved in planning should be familiar with them. जो भी मैनेजर्स प्लान बना रहे हैं उनको वो प्लान समझ में आना चाहिए कि यार ये प्लान के क्या फायदे और क्या नुकसान है मेरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, क्या प्रोज एंड कॉन्स है जो मैंने प्लान बनाया है। और इसके साथ जो मेरे प्लान मैंने बनाए हैं वो कहां तक पहुंचेंगे, ठीक है, वो कहां तक पहुंचेंगे, वो अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे। तो ये सारी चीजें सोचनी पड़ती हैं प्लान बनाते समय, यानी कुछ अजम्पशन बनाने पड़ते हैं। और फिर ये भी देखना पड़ेगा, देखो प्लान करने से पहले भी अजम्पशन बनाने हैं, प्लान करने के बाद भी अजम्पशन बनाने हैं। समझ रहे हो बात को? अजम्पशन क्या बनाने हैं कि यार जो मेरा प्लान है ना ये अच्छा ही काम करेगा, ये अच्छे से ऑपरेट करेगा, कुछ इस तरीके से आप मान के चलते हो चीजों को, तभी आप एक एक्टिविटी में प्रॉपर तरीके से इंडल्ज हो पाते हो। फिर आता है identifying alternative course of action. देखो यार किसी भी ऑब्जेक्टिव को अचीव करने का अलग अलग तरीके होते हैं। After setting the objective managers make a list of alternative. अलग अलग तरीकों की एक लिस्ट बनानी है आपको। हाँ भाई, आपको क्या करना है, अलग अलग तरीकों की एक लिस्ट बनानी है एंड फिर उसमें देखना है कि कौन कौन से तरीके हो सकते हैं जो बेस्ट तरीके हैं ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के। पढ़ के देख लेते हैं एक बार। After setting the objective managers make a list of alternatives through which the organisation can achieve its objective. Objective किन किन तरीकों से अचीव हो सकते हैं यह आपको देखना पड़ेगा। और ऐसा क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि एक काम को करने के बहुत तरीके होते हैं, तो आपको देखना पड़ेगा कि क्या क्या तरीके हैं इस प्रॉपर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के। चलो जी, बात करते हैं पॉइंट नंबर 4 की, जो कि है evaluating alternative courses of action. आपको अलग अलग कोर्स ऑफ एक्शन को इवैल्यूएट करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, क्या उसके पॉजिटिव एस्पेक्ट है, क्या निगेटिव एस्पेक्ट है। बेटा देखो, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड और टेल्स, ठीक है, अच्छे और बुरे। अब इस सिक्के के जो सिक्का आप चुन रहे हो उस सिक्के के क्या पॉजिटिव और क्या निगेटिव एस्पेक्ट है। जैसे ऑफलाइन के क्या पॉजिटिव है, ऑफलाइन के क्या निगेटिव है, ऑनलाइन के क्या पॉजिटिव है, ऑनलाइन के क्या निगेटिव है, ये आपको देखना पड़ेगा। तभी आप जाके एक निष्कर्ष पे पहुंचोगे कि हाँ भैया कौन सा अल्टरनेटिव हमारे लिए सही रहेगा। मतलब पॉजिटिव एंड निगेटिव एस्पेक्ट्स आपको देखने हैं हर अल्टरनेटिव के। फिर आता है सेलेक्टिंग, और अंत में आपको क्या करना है, अंत में आपको एक डिसीजन लेना है कि भैया मैं किस अल्टरनेटिव को अडॉप्ट और इंप्लीमेंट करने वाला हूं, किस अल्टरनेटिव को मैं अडॉप्ट और इंप्लीमेंट करने वाला हूं। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पे आता है जो बच्चों से अक्सर पूछा जाता है, in the planning process which step is a point of real decision making. मतलब कि प्लानिंग के प्रोसेस में कौन सा वो स्टेप है जहां पे मैनेजर को प्रॉपर तरीके से डिसीजन लेने पड़ते हैं। तो भैया प्रॉपर तरीके से डिसीजन जो हमारे मैनेजर को लेने पड़ते हैं वो इसी में लेना पड़ता है कि कौन से अल्टरनेटिव को सेलेक्ट किया जाए। और एक सबसे आइडियल प्लान क्या होगा बेटा, एक आइडियल यानी कि सबसे अच्छा प्लान कैसा होगा, जो बहुत ज्यादा फीजिबल हो, फीजिबल मतलब हमारी पहुंच में हो, प्रॉफिटेबल हो मतलब पैसा हमको कमा के दे, और जिसमें निगेटिव पॉइंट बहुत कम हो। ठीक है, चलो ओके, छठा पॉइंट क्या आता है, इंप्लीमेंटिंग the plan. फिर आपको क्या करना है, आपको प्लान को एक्शन में ले आना है। क्या करना है, आपको अपने प्लान को एक्शन में ले आना है। और उसके लिए मैनेजर को प्लान इंप्लीमेंट करने से पहले रिसोर्सेस लाने पड़ेंगे। अब रिसोर्सेस तीन तरीके के होते हैं, फिजिकल रिसोर्सेज यानी कि land, machinery, building, financial resources यानी कि कैपिटल, पैसा, और ह्यूमन रिसोर्सेज यानी कि लोग। अब ऑब्जेक्टिव तभी अचीव होगा जब ये तीनों रिसोर्सेज ऑर्गेनाइजेशन के पास होंगे, ठीक है। हाँ देखो, अगर कोई प्लान आपके पास है to increase the production, if there is a plan to increase the production then more labour, फिर लेबर भी लगेगा, मशीन भी लगेगी, और एक मैनेजर को ये सारी चीजें लेके आना पड़ेगा, मतलब अपने प्लान को इंप्लीमेंट कराना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में। फिर आता है follow up action. Follow up action में हम कंटिन्यूअसली मॉनिटर करते हैं कि जो हमारा प्लान है वो कहां तक पहुंचा, और देखते हैं कि सारी एक्टिविटीज ऑर्गेनाइजेशन में as per the plan perform हो रही है कि नहीं हो रही है, मतलब जैसा हमने प्लानिंग की थी वैसा ही परफॉर्म हो रही है या नहीं हो रही है। ओके, और अब भाई जब हम ये चेक करते हैं ना कि हमारे जो है अकॉर्डिंग परफॉर्म हो रही है या नहीं हो रही है, तो उसमें दो तरीके की बातें निकल के आती हैं, एक हो रही है, दूसरी नहीं हो रही है। अगर हो रही है तो बहुत अच्छी बात है, आगे भी होती रहे, और अगर नहीं हो रही है तो क्यों नहीं हो रही है, मतलब अगर कोई डेविएशन है, अगर कोई कमी है आपके प्लान में या प्लान को इंप्लीमेंट करने में, तो तुरंत उसका पता लगाइए, तुरंत उस पर इमीडिएट एक्शन लीजिए, है ना, और फिर कोशिश करिए कि भैया आपकी जो एक्टिविटीज हैं वो प्लान के अकॉर्डिंग चलने लगे, मतलब जो भी कमी हो उसको तुरंत सही करना। अब एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होती है प्लानिंग की ये प्रोसेस। यार देखो, आप अगर हमेशा बिजनेस स्टडीज पढ़ रहे हो ना, तो थ्योरेटिकल ज्ञान से ज्यादा जरूरी है कि आप लॉजिक समझो बात में कि बिजनेस स्टडीज है क्या। आप खुद अपने आप को एक बिजनेसमैन समझिए और फिर आप ये सोच के देखिए कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन, अगर आप एक बिजनेसमैन है तो आपका मेन मोटिव क्या है, प्रॉफिट। प्रॉफिट कमाने के लिए आप कुछ भी करेंगे, प्रॉफिट कमाने के लिए आप प्लान बनाएंगे, तो क्या नहीं करेंगे एक ऑब्जेक्टिव सेट, क्या नहीं करेंगे अलग अलग तरीकों की खोज, यानी कि लुकिंग फॉर बेटर अल्टरनेटिव्स। फिर क्या आप नहीं इवैल्यूएट करेंगे? करेंगे, बिल्कुल करेंगे। अगर आप खुद बिजनेसमैन होंगे तो करेंगे इवैल्यूएट कि किस तरीके से काम करना चाहिए। फिर आप क्या एक अच्छे अल्टरनेटिव को सेलेक्ट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। अपने प्लान को इंप्लीमेंट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। एंड फिर क्या फॉलो अप नहीं लेंगे अगर किसी बिजनेस के मालिक होंगे तो? बिजनेस स्टडीज कभी भी स्टूडेंट पढ़ के बन के तो आप समझ ही नहीं सकते हैं। अगर आपको बिजनेस स्टडीज की तह तक जाना है ना, बिजनेस स्टडीज को अपने काबू में करना है, तो आपको खुद अपने आप को एक बिजनेसमैन समझना पड़ेगा। जैसे पढ़ाते समय मैं अपने आप को समझ लेता हूं कि भैया मैं अगर होता तो ऐसा ऐसा करता, तब आपको ये सारे पॉइंट लॉजिकल लगने लगेंगे एंड सब कुछ समझ में आने लगेगा। I hope कि बच्चों आप लोगों को प्लानिंग की ये प्रोसेस समझ में आ गई होगी। बिजनेस के कितने तरीके के प्लान होते हैं। अगर मैं प्लानिंग के चैप्टर की बात करूं तो ये हमारा लास्ट पार्ट है और यहां पे हम पढ़ने वाले हैं कि जो प्लानिंग है उसमें हम प्लान बनाने की बात करते हैं और कहते हैं कि प्लान को एग्जीक्यूट करना है और कहते हैं कि भैया एक अल्टरनेटिव को ढूंढ के लाना है, फिर उस अल्टरनेटिव में इवैल्यूएशन करना है, फिर इवैल्यूएशन करने के बाद हमें अल्टरनेटिव को सेलेक्ट करना है फिर इंप्लीमेंट करना है अपने प्लान को, फॉलो अप करना है, ये सारी चीजें हमें करनी होती हैं। बट यार ये प्लान कितने तरीके के होते हैं, ये प्लान क्या होते हैं और क्या हम अलग अलग तरीके के प्लानों को भी पढ़ना मतलब क्या हमें अलग अलग तरीके के प्लानों को पढ़ना पड़ेगा? तो बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा, सिलेबस का पार्ट है। एंड आपको बिल्कुल लॉजिकल तरीके से समझाऊंगा कि ये प्लान अलग अलग तरीके के हैं मगर कैसे एक ऑर्गेनाइजेशन की सफलता में अपना पूरा योगदान देते हैं। तो अगेन वही बात है, आप अपने आप को बिजनेसमैन समझिएगा यहां इस पूरे क्लास में, एंड आपको समझ में आ जाएगा लॉजिकली कि क्या क्या चीजें यहां पे होने वाली हैं। तो यार देखो, सबसे पहले तो अब एक ऑर्गेनाइजेशन में जो ऑब्जेक्टिव होते हैं दो तरीके के होते हैं, शॉर्ट टर्म और एक long term. Short term objective वो होते हैं जो एक दिन, दो दिन, 2 महीना, 3 महीने के होते हैं, और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव भैया 1 साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल। मैं अपनी कंपनी को 5 साल में कहां देखना चाहता हूं, मैं अपनी कंपनी को 20 साल बाद कहां देखना चाहता हूं, ऐसे मतलब होते हैं लॉन्ग टर्म प्लान। ठीक है, तो शॉर्ट टर्म भी होते हैं, लॉन्ग टर्म भी होते हैं। अब शॉर्ट टर्म प्लान के लिए बने हुए हैं हमारे single use plan. Short term objective को अचीव करने के लिए सिंगल यूज प्लान होते हैं कि भाई प्लान बनाया, ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ और फिर प्लान को फेंक दिया, फिर नया ऑब्जेक्टिव, फिर नया प्लान, फिर नया ऑब्जेक्टिव, फिर नया प्लान, फिर नया ऑब्जेक्टिव, फिर नया प्लान। मतलब ऑब्जेक्टिव अचीव होते रहेंगे एंड प्लान हमारे बदलते रहेंगे। ठीक है, तो ऐसे प्लानों को हम कहते हैं सिंगल यूज प्लान। जैसे आपका होता है यूज एंड थ्रो पेन। ठीक है, आपने एक बार यूज किया, फेंक दिया, नया पेन लाए, यूज किया, फेंक दिया, जिसको हम लोग हिंदी में लिखो फेंको पेन भी कहते हैं। तो भैया सिंगल यूज प्लान हो गए, सिंगल यूज प्लान ये हो गया। अच्छा, सिंगल यूज प्लान के दो और नाम होते हैं, स्पेशल प्लान या ad hoc plan. Special plan आप नाम से ही समझ रहे होगे, सिंगल यूज्ड, एक बार यूज्ड, या स्पेशल मतलब सिर्फ किसी स्पेशल ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। एक होते हैं आपके स्टैंडिंग और repeatedly use plan. Standing plan वो प्लान होते हैं जो लंबे समय तक चलते रहते हैं। आप देखिए रिपीटेडली यूज्ड, रिपीटेडली यूज्ड मतलब बार बार उनका यूज हो रहा है। ये जो स्टैंडिंग प्लान होते हैं ये जनरल प्लान्स होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन में लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए बनाए जाते हैं। इनका यूज बार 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 आप कर सकते हो, कभी खत्म नहीं होगा इनका यूज। ठीक है, तो अब हमें यह पढ़ना है कि भैया स्टैंडिंग प्लान कौन से होते हैं और सिंगल यूज प्लान कौन से होते हैं। ठीक है, जैसे कि एक एग्जांपल आपको दे देता हूं। एक ऑर्गेनाइजेशन में आपने एक नियम बनाया, रूल बनाया कि 10 बजे आना है, तो बेटा आज भी 10 बजे आना है, 2 महीने बाद भी 10 बजे आना है, 10 महीने बाद भी 10 बजे आना है, 10 साल बाद भी 10 ही बजे आना है। ऑर्गेनाइजेशन के जो रूल है वो बार बार चेंज नहीं किए जाते हैं। ये जो रूल है वो कहां आएगा? स्टैंडिंग प्लान में आएगा। अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों आ रहा है स्टैंडिंग प्लान में, क्योंकि रूल कभी बदलता नहीं है, तो स्टैंडिंग प्लान में चलता रहेगा। मतलब एक बार आप रूल बनाएंगे एंड पूरी लाइफ टाइम आपके ऑर्गेनाइजेशन में वो रूल फॉलो किया जाना है मैनेजर्स के द्वारा और एम्प्लॉइज के द्वारा। तो ये मैंने आपको एक एग्जांपल दिया। अब एक बार रीडिंग कर लेते हैं, पढ़ के देख लेते हैं कि क्या होते हैं स्टैंडिंग प्लान और क्या होते हैं single use plan.
तो these plans are formulated once, ऐसे प्लानों को एक बार बनाया जाता है and they are repeatedly used. ऐसे प्लान हम एक बार बनाते हैं, formulated once and they are repeatedly used, और इनको बार बार यूज किया जाता है, ठीक है। These plan continuously guide the managers, ऐसे प्लान कॉन्टिन्यूअसली मैनेजर्स को गाइड करते रहते हैं, लंबे समय तक गाइड करते रहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे objective, strategies, policy, procedure, method और रूल। अगर मैं सिंगल यूज प्लान की बात करूं तो these plans are connected with some special problem. ये जो प्लान होते हैं ये एक ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए बनाए जाते हैं, कुछ स्पेशल प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए बनाए जाते हैं। अच्छा, अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, सर ये तो दो ही टॉपिक हैं, क्या दो ही टॉपिक हैं इसमें? नहीं बेटा, अभी हमको इन सारी चीजों के बारे में भी पढ़ना है। अभी हम ये पढ़ लें पहले कि सिंगल यूज प्लान और स्टैंडिंग प्लान क्या होता है, फिर हमको इनके एग्जाम्पल में जो चीजें लिखी हुई है ना इनको पढ़ना है। तो भैया सिंगल यूज प्लान वो प्लान होते हैं जो किसी स्पेशल प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए बनाए जाते हैं, और एक बार यूज होने के बाद, having been used once there is no importance of these plans. एक बार यूज हो गए उसके बाद इन प्लान की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती है। In future wherever they are needed they are recreated. जब भी दोबारा जरूरत पड़ती है तो हमें दोबारा से नया प्लान बनाना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पे बजट हो गया और प्रोग्राम हो गया, ठीक है भाई। तो चलिए सबसे पहले हम स्टैंडिंग प्लान के पार्ट्स पढ़ने वाले हैं, फिर हम सिंगल यूज प्लान के पार्ट्स पढ़ने वाले हैं। स्टैंडिंग में हम पढ़ेंगे objective, strategy, policy, procedure, method and rule, और सिंगल यूज में पढ़ेंगे बजट क्या होता है, प्रोग्राम क्या होता है, ये सारी चीजें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो तो यार देखो, अच्छा अभी एक डिफरेंस भी है, ये भी पढ़ लेते हैं। पहले थोड़ा सा डिफरेंस पढ़ लेंगे एंड then उस पर जाएंगे। अगर मैं स्टैंडिंग प्लान की बात करूं तो they are formed for a long period. अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि स्टैंडिंग प्लान जो होते हैं वो लंबे समय के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। They are formed for a long period, और single use plan short period के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। इनका जो स्कोप होता है वो बड़ा वाइड होता है कि हाँ भैया पूरी ऑर्गेनाइजेशन को ये प्लान जो है कवर करते हैं, cover all the involve all the organisation, whole organisation को एक जो है कवर करते हैं। अगर मैं सिंगल यूज प्लान की बात करूं तो इनका जो स्कोप होता है वो बड़ा नैरो होता है, क्योंकि ये सिर्फ एक स्पेसिफिक प्रोजेक्ट या असाइनमेंट या सिचुएशन के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। स्टैंडिंग प्लान को हम बार बार रिपीटेटिव यूज करते हैं, रिपीटेडली यूज करते हैं, लेकिन सिंगल यूज प्लान को हम जो है सिर्फ एक बार यूज करते हैं। अभी तक आपको यह भी समझ में आ गया होगा। एग्जांपल अगेन वहीं पे लिखे हुए हैं, पॉलिसी, प्रोसीजर, मेथड, और यहां पे लिखे हुए हैं भैया ऑब्जेक्टिव और बजट। चलो भाई, तो बात करते हैं सबसे पहले ऑब्जेक्टिव की, ठीक है। मैंने आपको पिछले वाली क्लास में जहां पे मैंने आपको प्लानिंग की प्रोसेस पढ़ाया था, वहां पे भी एक सबसे पहला जो हमारा स्टेप आ रहा था वो आ रहा था सेटिंग ऑब्जेक्टिव।
ठीक है, वो आ रहा था बेटा सेटिंग ऑब्जेक्टिव, कि भैया हमको सबसे पहले क्या करना पड़ता है, एक ऑब्जेक्टिव सेट करना पड़ता है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो यहां पे भी ऑब्जेक्टिव का यही मतलब है। ऑब्जेक्टिव मतलब ये होता है कि भैया आप करना क्या चाहते हो, एक्शन प्लान बताते हो कि अचीव क्या करना है आपको, आपके ऑर्गेनाइजेशन का गोल या टारगेट क्या है। जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन का गोल टारगेट होता है कि भैया उसको पैसे बहुत कमाने हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन को पता होता है पैसे तभी कमाएंगे जब प्रोडक्शन बढ़ाएंगे और मार्केटिंग अच्छी होगी। तो ये सारी चीजें उनके ऑब्जेक्टिव में आता है। This is the first step in planning. ये प्लानिंग का फर्स्ट स्टेप है, जैसा कि मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था। और यहां पे हम एक्शन प्लान की बात करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में एक्शन प्लान क्या होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव बिल्कुल बेसिक है किसी भी कंपनी का, जहां पे हम डिजायर्ड रिजल्ट अचीव करने की बात करते हैं कि चाहते क्या है ऑर्गेनाइजेशन से, बिजनेस खड़ा किया है इतनी मेहनत से तो ऑब्जेक्टिव सेट करना पड़ेगा ना। ऑब्जेक्टिव सेट हो गया, ठीक है, और फिर plans on achieving their end point of every planning activity. Planning activity में आपको ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए ऑब्जेक्टिव पहले सेट करना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव लेके आना पड़ेगा। सेकंड आता है आपका स्टैंडिंग प्लान में, वो आता है स्ट्रेटजी। अब स्ट्रेटजी क्या होती है, देखो मैंने आपको पिछली क्लास में एग्जांपल दिया था, इस क्लास में भी वही एग्जांपल को यूज कर लेते हैं। ऑब्जेक्टिव है किसी बच्चे का कि मेरे को 90 प्लस मार्क्स लाने हैं, ठीक है। अब 90 प्लस मार्क्स लाने के लिए उसके कुछ स्ट्रेटजी वो अपने लिए बनाएगा। जैसे मैं 8 आवर्स डेली पढ़ाई करूंगा, ठीक है, मैं टीवी बिल्कुल नहीं देखूंगा, मैं घूमने बिल्कुल नहीं जाऊंगा, यानी कि मतलब डिस्ट्रैक्शन से बिल्कुल दूर रहूंगा। इसके अलावा मैं एक टाइम टेबल बना लूंगा, ठीक है, जिसमें मैं अपना टाइम टेबल सेट कर लूंगा कि किस दिन मुझे कौन सा चैप्टर पढ़ना है। अकाउंट्स के मुझे रोज एक क्वेश्चन लगाना है, ठीक है, अकाउंट्स का डेली वन क्वेश्चन, ये उसकी स्ट्रेटजी हो गई कि अकाउंट्स का भाई मेरे को डेली वन क्वेश्चन लगाना है। बिजनेस स्टडीज में मुझे डेली हाफ चैप्टर रिवाइज करना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से वो अपनी स्ट्रेटजी बना के रख देगा। स्ट्रेटजी आखिर बना क्यों रहा है, ये सारी चीजें क्यों बना रहा है? क्योंकि उसको अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है। ऑब्जेक्टिव क्या है? 90 प्लस, ठीक है। तो स्ट्रेटजी बनाते ही इस वजह से है ताकि ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाए। अब the next step that follows objective is strategy. Objective बना लिए, फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। स्ट्रेटजी एक ऑल इंक्लूसिव प्लान होता है। स्ट्रेटजी में टाइम टेबल भी आता है, क्या करना है और क्या नहीं करना है ये भी आता है, कितना टाइम लगाना है ये भी आता है, एंड क्या आपकी स्ट्रेटजी होने वाली है, आप डेली पढ़ाई कैसे करने वाले हो या डेली वर्क एक्टिविटी क्या करने वाले हो। तो स्ट्रेटजी में ये सारी चीजें लिखी होती हैं। सारे प्लान का एक अगर मतलब उसको पूरा टीम अप कर दिया जाए, आपके अलग अलग प्लानों को एक कर दिया जाए, तो उसे हम स्ट्रेटजी कहते हैं।
A strategy is a plan that has three specific dimension. और स्ट्रेटजी में तीन चीजें जानने वाली होती हैं। सबसे पहला एस्टैब्लिशिंग लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव। जब भी आप स्ट्रेटजी बनाते हो ना, तो आप कभी भी एक दिन की स्ट्रेटजी नहीं बनाते हो, आप लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की बात यहां पे करते हो। बच्चे का 90 प्लस लाना उसका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है, शॉर्ट टर्म नहीं है कि भैया कल मेरा पेपर है, कल मुझे 90 प्लस लाना है, तो बेटा नहीं आ पाएंगे। जब 6 महीने 7 महीने पहले बच्चा ये सोचता है कि मुझे 90 प्लस लाना है, तो वो स्ट्रेटजी पे काम कर पाता है, तब जाके वो स्ट्रेटजी उसकी फुलफिल होती है, फ्रूटफुल होती है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, एक specific course of action set out करना पड़ेगा कि मैं आज ये करने वाला हूं, कल वो करने वाला हूं, ये करने वाला हूं, मतलब प्रायोरिटी वाइज या क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में उसको एक्टिविटी सेट करनी पड़ेगी। पहले ये काम होगा, दूसरे नंबर पे ये होगा, तीसरे नंबर पे ये होगा, चौथे नंबर पे ये होगा। पहले प्रोडक्शन करेंगे, फिर मार्केटिंग करेंगे, फिर सेलिंग करेंगे, फिर आफ्टर सेल सर्विस देंगे। तो ये सारी चीजें वो अपना कोर्स ऑफ एक्शन निकाल लेगा। एलोकेटिंग the necessary resources, और प्लान को इंप्लीमेंट तो कर दिया लेकिन रिसोर्सेज की जो जरूरत है वो आप स्ट्रेटजी में लेते हो कि भाई जो जो रिसोर्सेज लगेंगे इस पूरे ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए वो मैं लेके आऊंगा। जैसे बच्चे ने सोच तो लिया इतना पढ़ेगा, लेकिन कहां से पढ़ेगा, कितना पढ़ेगा, कैसे पढ़ेगा, वो सारी चीजें यहां पे आती हैं। ठीक है जी, चलो बात करते हैं पॉलिसी की। पॉलिसी क्या होता है? पॉलिसी वो जेनेरिक स्टेटमेंट्स होती हैं जो बेसिकली आपकी एनर्जी को चैनलाइज करती हैं स्ट्रेटजी को फॉलो करते रहने के लिए। दोबारा बताता हूं, देखो यार, कोई भी बच्चा है, जब मैं स्टूडेंट था मैंने भी बहुत टाइम टेबल बनाए, फॉलो कभी हो नहीं पाया। ठीक है, सबके साथ ऐसा होता है, आप लाख टाइम टेबल बना लीजिए लेकिन वो फॉलो नहीं हो पाता है। पता है कमी कहां पे होती है? स्ट्रेटजी बनाने में कभी कमी नहीं होती है। स्ट्रेटजी तो मतलब हमारा मन जानता है कि हमको 8 घंटे पढ़ना है तभी कुछ हो पाएगा, स्ट्रेटजी तो हम बना लेंगे, लेकिन वो स्ट्रेटजी का हम पालन क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि हम अपने लिए खुद की पॉलिसी नहीं बनाते हैं। हम अपने आप को सजा तो दे नहीं सकते हैं, तो हम अपने आप से झूठ बोलते रहते हैं, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा। वो कल करते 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 9 महीने बीत जाते हैं और वो कल कभी नहीं आता है। या आपने कई बार लोगों के मतलब मुंह से सुनी होगी ये बात कि भैया वो कल कभी नहीं आता, और बिल्कुल सही बात है, ये आप भी जानते हो कि कल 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 करते रहते हैं, एक दिन पेपर आ जाता है एंड बच्चा कभी पढ़ के नहीं जाता है। जब बिल्कुल पेपर कल ही होता है ना तो वो आज रात में ही पढ़ना शुरू करता है। ठीक है, तो पॉलिसी क्या होता है बेटा? पॉलिसी अगर आप अपने लिए बनाते हो कि मेरी ये पॉलिसी है, मैं 8 घंटा जब तक पढ़ूंगा नहीं तब तक खाना ही नहीं खाऊंगा। अब क्योंकि आपने ये पॉलिसी अपने लिए बना ली, और अगर आप अपना सेल्फ डिसिप्लिन हो, इतने सेल्फ डिसिप्लिन हो कि बिना खाना खाए काम तो चलना नहीं है, तो खाना खाने के लिए आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। पॉलिसी इंसान आप बनाता है, क्यों बनाता है? ताकि उसकी पूरी एनर्जी कहां लग जाए? स्ट्रेटजी में लग जाए। क्योंकि अगर पूरी एनर्जी स्ट्रेटजी में लग जाएगी ना तो ऑब्जेक्टिव अपने आप अचीव हो, अपने आप अचीव हो जाएगा। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कुछ पॉलिसीज होती हैं कि हम इस पॉलिसी के तहत काम करेंगे, हम उस पॉलिसी के तहत काम करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें प्रॉपर तरीके से अपनी स्ट्रेटजी को फॉलो करना है ताकि एंड पॉइंट क्या है, ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव अचीव हो पाए। तो पॉलिसी वो जेनेरिक स्टेटमेंट्स हैं, बेसिकली इनका काम होता है guide to channelize energy, energy को चैनलाइज करते हैं टुवर्ड्स अ पर्टिकुलर स्ट्रेटजी। ठीक है, कि भैया ये स्ट्रेटजी है, इसमें मैं अपनी पूरी एनर्जी झोंक दूंगा जब तक ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो पाएगा, इसे कहते हैं पॉलिसी। ठीक, ओके। और एक ऑर्गेनाइजेशन में अंडरस्टैंडिंग मतलब स्ट्रेटजी को समझना, स्ट्रेटजी को इंटरप्रेट करना मतलब कि बहुत अच्छे से समझाना, सबको पता लग जाए कि स्ट्रेटजी है क्या, और स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करना ऑल ओवर the organisation, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर आता है बच्चों प्रोसीजर। अब आप पूछेंगे सर ये सारी चीजें तो अपन को एक जैसे लग रही है, नहीं, ऑब्जेक्टिव में ऑब्जेक्टिव सेट करना है, स्ट्रेटजी में एक्शन प्लान बनाना है कि किस किस तरीके से आप ऑब्जेक्टिव को अचीव करोगे, एंड पॉलिसी में आपको अपनी सारी एनर्जी एक ही चीज में लगा देनी है, और ऐसा करने के लिए आप जो भी नियम कायदे कानून बनाओगे वो आपकी पॉलिसी कहलाएगी। अब आते हैं प्रोसीजर। देखो यार प्रोसीजर मतलब क्या होता है, देखो आपको मान लीजिए कुछ खाने के लिए बनाना है, ठीक है। अब एक एग्जांपल ले लेते हैं किसी भी डिश का, मान लीजिए आपको डोसा बनाना है। अब डोसा बनाने के लिए आपको सांभर और नारियल की चटनी एंड डोसा का जो भी वो डो वगैरह होता है, जैसे भी डोसा बनता है, ठीक है, तो आपको पूरा प्रॉपर प्लानिंग करनी पड़ेगी एंड आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा कि यार मैं पहले क्या करूंगा। पहले आपको कुछ उस तरीके का तवा चाहिए ना, फ्लैट तवा, पहले आपको फ्लैट तवा चाहिए, फिर आप जिस चीज से डोसा बनता है वो आप पेस्ट वगैरह बनाओगे, then फिर आलू को वो करोगे, मसाला डोसा बना रहे हो तो, ठीक है। फिर आप सांभर के लिए सांभर मसाला एंड अलग अलग सब्जियां लाओगे, फिर आप नारियल की चटनी बनाने के लिए नारियल लाओगे। तो कहने का मतलब है आप सबसे पहले रिसोर्सेज को लाओगे एंड फिर प्लान करोगे, पहले मैं ये बनाऊंगा, फिर मैं ये बनाऊंगा, फिर मैं ये करूंगा, फिर मैं ये करूंगा, मतलब पूरी जो है रेसिपी को फॉलो करोगे। कुछ वही होता है प्रोसीजर। प्रोसीजर मतलब किसी भी काम को करने का क्या प्रोसीजर है, पहले क्या करेंगे, दूसरा क्या करेंगे, तीसरा क्या करेंगे, चौथा क्या करेंगे, ऐसा, ठीक है। तो प्रोसीजर नेक्स्ट तरीके के प्लान होते हैं और ये स्टेप वाइज गाइड होते हैं। ये क्या होते हैं? स्टेप वाइज, कि पहले क्या करना है, दूसरा क्या करना है, तीसरा क्या करना है, चौथा क्या करना है, पांचवा क्या करना है, करते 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 ऑब्जेक्टिव अचीव होने की बात होने लगती है, ठीक है। तो ये भैया क्या करते हैं, ये आपको स्टेप वाइज गाइड करते हैं कि पहले, बाद में, उसके बाद में क्या क्या चीजें आपको करनी है। अच्छा, एक वर्ड और लिखिए यहाँ पे, स्टेप वाइज सीक्वेंसेस। ये आपको सीक्वेंस बताते हैं to be followed by all the employees in an organised manner. उसके बाद ये जो सीक्वेंस है ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होते हैं, मतलब टाइम के हिसाब से होते हैं कि आज ये होगा, कल वो होगा, परसों वो होगा, नरसों वो होगा, ऐसा।
Okay, so when the employees follow the instruction in the order and completely, the success of the activity is pretty much guaranteed. जब employees सारे instructions का पालन करते हैं, जब employees क्या करते हैं, सारे instructions का पालन करते हैं, तो activity की success होनी ही होनी तय हो जाती है। मतलब यहां पे 4-5 वर्ड निकल के आ रहे हैं। सबसे पहला प्रोसीजर क्या है, एक स्टेप वाइज गाइड है, एक स्टेप वाइज सीक्वेंस है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होता है, इंस्ट्रक्शंस देने का काम होता है, और अगर इंस्ट्रक्शन आप प्रॉपर तरीके से देते हैं एंड एम्प्लॉय उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं तो एक्टिविटी की सक्सेस जो है निर्धारित हो जाती है। चलो भाई, तो प्रोसीजर भी अपने आप को समझ में आ गया। और अब बात करते हैं नेक्स्ट दो तरीकों के प्लान की, that is rule और मेथड। रूल क्या होता है भैया, आप ये बताओ कि रूल आपके स्कूल में क्या होते हैं। बेटा किसी भी स्कूल में कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है। कितने टाइम पे आना है, कितने टाइम पे स्कूल से जाना है, कब लंच होगा, कब कौन सी टीचर आएगी पढ़ाने, ठीक है, क्या पहनना है ये भी रूल में, यूनिफॉर्म है, कौन सी किताबें पढ़नी है ये भी स्कूल वाले ही बता देते हैं। उसके अलावा नेल्स वगैरह कटे होने चाहिए, शूज वगैरह शाइन होने चाहिए, लेट आएंगे तो ये फाइन लगेगा, पेनल्टी लगेगी। कुछ इस तरीके के रूल आपको पालन करने पड़ते हैं। रूल के साथ साथ एक चीज और आती है, क्या? सजा। अगर आप रूल तोड़ते हो, अगर आप रूल का पालन नहीं करते हो तो आपको सजा भी मिलती है। जैसे हेलमेट पहनना एक नियम है, नहीं पहनोगे तो चालान काटती है पुलिस। सीट बेल्ट लगाना एक नियम है, नहीं पहनोगे तो चालान काटेगी पुलिस। स्कूल में लेट गए तो नियम जरूर होगा, 50-60 रुपए 100 रुपए फाइन पड़ेगा। रूल के साथ साथ पेनल्टी भी आती है, समझ रहे हो? तो मैं आपको सारा डिफरेंस बता रहा हूं। रूल के साथ क्या आती है, आपके साथ पेनल्टी आती है। पॉलिसी और रूल में कई बार बच्चे डिफरेंस पूछते हैं, तो पॉलिसी एक जेनरिक स्टेटमेंट है, जबकि रूल हार्ड स्टेटमेंट है कि रूल का पालन करना ही करना पड़ेगा। पॉलिसी एक दिन नहीं भी पालन किया तो काम चल जाएगा, लेकिन रूल का पालन अगर एक दिन भी नहीं हुआ तो काम नहीं चलेगा, तुरंत पेनल्टी लगेगी। बेटा आप रोज हेलमेट लगाते हो लेकिन एक दिन हेलमेट नहीं लगाया, लेकिन चालान तो पुलिस वाला काट ही देगा ना अगर उसने पकड़ लिया तो। वो ये थोड़ा सुनेगा कि तुमने कल लगाया था कि परसों लगाया था कि नहीं लगाया था, तुमने आज नहीं लगाया है वो चालान काट देगा। मतलब रूल में कोई भी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, अगर रूल का पालन नहीं होगा तो सजा मिलेगी, ठीक है। तो ये होता है रूल। इसीलिए रूल जो है वो पॉलिसी से अलग है। पॉलिसी जेनरिक स्टेटमेंट है, रूल जो है वो एक हार्ड एंड फास्ट स्टेटमेंट है। रूल बिल्कुल स्पेसिफिक स्टेटमेंट होते हैं कि हाँ भैया ये करना है एंड ये नहीं करना है, जहां पे आपको एक्शन और नॉन एक्शन के बारे में बताया गया है, क्या करना है एंड क्या नहीं करना है। जैसे मैं कहूं कि करना क्या है, हेलमेट लगाना है एंड रैश ड्राइविंग नहीं करनी है। रैश ड्राइविंग करते हुए पाए गए तो भी पेनल्टी, हेलमेट नहीं लगाए हुए पाए गए तो भी पेनल्टी। इसमें रूल में कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, नो फ्लेक्सिबिलिटी एट ऑल। ये बिल्कुल फाइनल होते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन में हर एम्प्लॉय को रूल का पालन करना चाहिए। All the employees of the organisation compulsorily follow and implement the rule. एक ऑर्गेनाइजेशन में हर एम्प्लॉय को रूल को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। और अगर आप रूल को फॉलो नहीं करते हैं तो आपको गंभीर कॉन्सिक्वेंसेस भी देखने पड़ सकते हैं, यानी कि आपको पेनल्टी भी देखनी पड़ सकती है, पेनल्टी भी देखनी पड़ सकती है। समझ गया? रूल और पॉलिसी में क्या फर्क है? पॉलिसी जेनरिक स्टेटमेंट होते हैं, ठीक है भैया पॉलिसी बना दी, नहीं काम हुआ तो कोई बात नहीं, लेकिन रूल का अगर काम नहीं हुआ तो पेनल्टी भी पड़ेगी। तो चार पांच चीजें वही निकल के आती है, रिपीट कर दे रहा हूं। रूल स्पेसिफिक होते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है। रूल बताते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, कंपलसरी होते हैं एंड उसके अपने सीवियर कॉन्सिक्वेंसेज हैं। मेथड्स की बात करते हैं। मेथड बेटा सिंपल है, किसी भी काम को करने का एक बेस्ट तरीका निकाल के लाओ, ठीक है, एक बेस्ट मेथड निकाल के लाओ, यही होता है method. Method prescribe the way in which the specific task of a procedure is performed. Procedure में लिखा हुआ, मैंने बताया ना प्रोसीजर क्या है, जो आपको स्टेप वाइज गाइड करता है। अब पहले स्टेप पे जो हमें काम करना है उस काम को करने का बेस्ट तरीका क्या होगा, बेस्ट मेथड क्या होगा, यह बताता है मेथड, ठीक है। ओके, मेथड बिल्कुल स्पेसिफिक होते हैं और डिटेल होते हैं, मतलब किसी एक प्रॉब्लम के ऊपर बात करते हैं और डिटेल में बात करते हैं। इसके अलावा और how the employees must perform every task of the planned procedure, और एक एम्प्लॉय को किस तरीके से प्रोसीजर में लिखे हुए एक एक टास्क को परफॉर्म करना है, ये मेथड बताता है कि एक एम्प्लॉय को प्रोसीजर में लिखे हुए एक एक टास्क को किस तरीके से परफॉर्म करना है, ये भी मेथड ही बताता है, ठीक है भाई। तो कितनी चीजें अपन ने सीख ली है, एक बार देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव में ऑब्जेक्टिव सेट कर लिए गए, स्ट्रेटजी में ऑल इंक्लूसिव प्लान बना लिया, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने की बात होती है, एक कोर्स ऑफ एक्शन बनाने की बात होती है एंड रिसोर्सेज को लेके आने की बात होती है। ऑब्जेक्टिव हो गया, स्ट्रेटजी हो गई, और क्या बचा उसके बाद पॉलिसी। पॉलिसी पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में हमारी पूरी एनर्जी चैनलाइज हो जाए वो होती है पॉलिसी। जेनरिक या जनरल स्टेटमेंट्स होते हैं। प्रोसीजर स्टेप वाइज हमको गाइड करता है। फिर आता है आपका रूल। रूल में कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, रूल अगर नहीं पालन करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी झेलने पड़ेंगे, यानी कि पेनल्टी भी लगेगी। एंड अगर मैं मेथड्स की बात करूं तो मेथड्स क्या होते हैं, प्रोसीजर में लिखे हुए हर टास्क को करने का बेस्ट तरीका क्या होगा। ये सारी चीजें बेटा कितनी हो गई, छह चीजें, objective, strategy, policy, procedure, rule और मेथड। ये छह की छह चीजें स्टैंडिंग प्लान में आती हैं। अब बात करते हैं सिंगल यूज प्लान की, जहां पे आती हैं दो चीजें। पहला आता है बजट और दूसरा आता है भैया प्रोग्राम, और ये आपकी प्लानिंग के चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। बजट में क्या आता है बेटा? बजट एक स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेक्टेड रिजल्ट है जो मैनेजर मांगता है। जैसे कि मैंने बजट बनाया कि मैं भैया 1000 यूनिट प्रोड्यूस करूंगा, 1000 यूनिट। अब 1000 यूनिट बेटा मेजरेबल है ना भाई, डिजिट्स में लिखा हुआ है, मेजरेबल है, एक्सप्रेस्ड कर सकते हैं हम न्यूमेरिकल टर्म्स में।
सबसे पहला पार्ट तो ये कि हम ऐसी कोई भी डिजिट जिसको हम न्यूमेरिकल टर्म्स में एक्सप्रेस कर पाए वो बजट आ जाएगा। दूसरी चीज, बजट होता क्या है? बजट वो स्टेटमेंट होता है जहां पे एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स लिखे हो कि मैं क्या करना चाहता हूं, मैं 1000 यूनिट प्रोड्यूस करना चाहता हूं, मैं 10,000 यूनिट प्रोड्यूस करना चाहता हूं, मैं 500 यूनिट सेल करना चाहता हूं। तो ये मेरा सेल का बजट है कि मैं इतना सेल करना चाहता हूं, ठीक है, ओके। और एक बजट में लिखा होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन का क्या फ्यूचर हो सकता है, future of the organisation. There are many type of budget that managers make. There is obvious financial budget, the forecast that forecast the profit of the company. बेटा बहुत सारे तरीकों के बजट होते हैं, लेकिन हर कंपनी में एक फाइनेंशियल बजट जरूर होता है जहां पे कंपनी के प्रॉफिट के बारे में लिखा होता है। अब दूसरा सिंगल यूज प्लान जो होता है, अब बजट जो है बेटा वो आप हर ऑब्जेक्टिव के बाद चेंज करते रहोगे। दूसरा सिंगल यूज प्लान क्या है? प्रोग्राम। जैसे हम लोग कहते हैं ना घूमने जा रहे हैं, अरे यार आज का क्या प्रोग्राम है, अरे यार आज कहां घूमने जा रहे हो, आज घूमने का क्या प्रोग्राम है, अरे यार आज खाली बैठे हैं तो क्या प्रोग्राम है। प्रोग्राम मतलब होता है जहां पे सारी चीजें लिखी होती हैं, ऑब्जेक्टिव क्या है, कैसे अचीव करेंगे, पॉलिसी क्या है। अब प्रोग्राम इतनी बड़ी कंसेप्ट है ना प्रोग्राम, ठीक है। जैसे कि एक ऑर्गेनाइजेशन में अगर साफ सफाई का कोई प्रोग्राम है, क्लीनलीनेस ड्राइव चल रही है, क्लीनलीनेस प्रोग्राम चल रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन में। अब साफ सफाई करने के लिए, ठीक है, आपका ऑब्जेक्टिव सेट होना पड़ेगा, पॉलिसी आपको पता होनी चाहिए, प्रोसीजर पता होना चाहिए, रूल पता होना चाहिए, टास्क पता होना चाहिए, फिजिकल और ह्यूमन रिसोर्स कितने लगेंगे ये पता होना चाहिए, ठीक है। मतलब प्रोग्राम में वो सारी चीजें आ जाती हैं एंड पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए बनता है प्रोग्राम। एक ऑब्जेक्टिव हुआ, उसके लिए हमने प्रोग्राम बनाया, ऑब्जेक्टिव अचीव, प्रोग्राम समाप्त। प्रोग्राम क्या था? साफ सफाई करना। अब साफ सफाई करने के लिए लोगों की जरूरत कितने पड़ेगी, रिसोर्सेज कितने लगेंगे, ये सारी चीजें अपन को पता होनी चाहिए। तो भैया बजट और प्रोग्राम आ जाते हैं आपके सिंगल यूज प्लान में। Thank you again बच्चों, बहुत बहुत आपका thank you इस सेशन को देखने के लिए। बट आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको क्या करना है, इस सेशन को, वीडियो को बहुत बच्चों को शेयर करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है, ताकि ऐसे सेशंस आपको प्रॉपर तरीके से मिलते रहें एंड इसका फायदा बहुत ज्यादा बच्चों तक पहुंचता रहे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।